एक मीटर से भी कम Lace में आज मैं आपके साथ वेलवेट की कुर्ती के गले और बाजू का बहुत सुंदर सा डिज़ाइन शेयर करूंगी। तो इस कुर्ती को बनाने के लिए मैंने 2.5 मीटर माइक्रो वेलवेट का ये फैब्रिक लिया है और इसके ऊपर मैंने गला पहले से ही बना के रखा है। गले की आप कोई भी शेप बना सकते हैं, बस शेप थोड़ी सिंपल रखिएगा। तो अब यहाँ पर मैंने 0.75 मीटर Lace ली है, मतलब एक मीटर से थोड़ी कम Lace ली है और इसको मैंने इस तरह से दो हिस्सों में काट के अलग कर लिया। और अगर आप मेरा पेज फॉलो करते हैं तो आपने पहले भी देखा होगा मैंने इसी तरह की एक Lace का इस्तेमाल करके पहले भी एक कुर्ता बनाया था। वो कुर्ता मैंने पिंक कलर में बनाया था और उसी Lace का ग्रीन कलर मैंने इस कुर्ते के लिए ख़रीद लिया क्योंकि मुझे ये Lace बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी। अब इस Lace को काटने के बाद मैंने लाइटर की मदद से इसकी एजेस को थोड़ा थोड़ा बर्न कर दिया है ताकि साइड से धागे ना निकलें, इसके एजेस अच्छे से लॉक हो जाएं। अब दूसरी तरफ भी ये नेट का थोड़ा थोड़ा कपड़ा नज़र आ रहा है तो मैं इसको भी बर्न कर लूँगी लाइटर से ताकि इसकी एजेस बिल्कुल परफेक्टली क्लीन हो जाएँ, कोई भी एक्स्ट्रा धागे नज़र ना आए इसके ऊपर। अगर आपके पास लाइटर ना हो तो आप कैंडल की मदद से भी इस तरह से एजेस को बर्न कर सकते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसकी एजेस बिल्कुल क्लीन हो गई हैं, एक्स्ट्रा धागे सारे निकल गए हैं और बहुत सुंदर सी Lace हमारे पास तैयार हो गई है। अब कुर्ती का गला मैंने पहले से ही बना के रखा था, उसे मैंने बीच में से फोल्ड कर लिया है और अब 2.5 इंच की दूरी पर हम यहाँ से निशान लगाएंगे चौक की मदद से और इस तरह से एक गले के साइड में एक शेप हम ड्रॉ कर लेंगे। हल्का सा राउंड वी शेप मैंने ड्रॉ किया है यहाँ पे। अब इस तरह से हम कुर्ते को फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हम इसको टैप करेंगे तो चौक से जो हमने लाइन ड्रॉ की थी वो दूसरी तरफ भी ट्रांसफ़र हो जाएगी। ये देखिए, इस तरह से ये लाइन दूसरी तरफ भी ट्रांसफ़र हो गई है। अब हम इसको अच्छे से ड्रॉ कर लेंगे इस तरह। अब इस Lace को हमें थोड़ा थोड़ा सा खींच लेना है ताकि ये गोलाई वाले गले पर इजीली लग जाए। ये देखिए, सिर्फ एक किनारे से मैं इसको इस तरह से खींच रही हूँ, इससे Lace में गोलाई आ जाएगी और गोल गले पर इजीली ये लग पाएगी। ये देखिए, सिर्फ एक किनारे से मैंने Lace को खींच लिया है और अब जो हमने चौक से लाइन ड्रॉ की थी उसके ऊपर हम इस Lace को रखेंगे और इस तरह से सिलाई लगा के इसको अच्छे से अटैच करेंगे। बहुत ज़्यादा खींच खींच के हमें इस Lace को नहीं लगाना, बस हल्के हाथों से हमें टैप करते जाना है और Lace को सेट करते हुए यहाँ पर अच्छे से सिल देना है। तो यहाँ पर मैंने सेंटर में एक कोना बना लिया है और इस तरीके से हम पूरे गले पर इस Lace को अच्छे से सिल देंगे इस तरह। और Lace को सिलने के बाद हमें इसको एक बार अच्छे से प्रेस कर लेना है ताकि ये सेट हो जाए और प्रेस करने के बाद ही हम दूसरी सिलाई लगाएंगे इस पर। तो इस तरह गले को मैंने प्रेस कर लिया था और अब इसकी किनारे पर हम एक और सिलाई लगा देंगे और Lace को अच्छे से सेट कर देंगे इसके ऊपर।
इस तरह। तो यहाँ पर Lace लगाकर मैंने गला तैयार कर दिया है। अब मैं इसके ऊपर लाइट गोल्डन कलर के छोटे छोटे से स्टोन्स लगाऊंगी। इस तरह के स्टोन्स बहुत आसानी से आपको मिल जाएंगे बाज़ार में और फैब्रिक ग्लू की मदद से बहुत अच्छे से ये अटैच हो जाते हैं। अगर आपको ग्लू की मदद से इस तरह के स्टोन्स नहीं लगाने तो आप छोटे छोटे सितारे भी लगा सकते हैं सुई धागे की मदद से। सितारे तो स्टोन से भी ज़्यादा सुंदर लगते हैं लगे हुए। और अगर आप स्टोन्स चिपका रहे हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इसको मशीन में मत धोइएगा, सिर्फ हाथ से ही धोइएगा, नहीं तो स्टोन्स उतर सकते हैं। तो यहाँ पर स्टोन्स मैंने चिपका दिए हैं और गला हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम बनाएंगे इसके लिए बेल स्लीव्स का डिज़ाइन, जिसके लिए बाजू मैंने पहले से ही कट करके रखी है। मैं आपको बस एक तरीका बता देती हूँ। तो यहाँ पर ना मैंने एक लाइन चौक से ड्रॉ कर दी है। ये लाइन मैंने सिंपल स्लीव की कटिंग के लिए ड्रॉ की है और बेल स्लीव के लिए आगे से बाजू की चौड़ाई मैंने ली है दस इंच और पीछे से नॉर्मली जैसे आप स्लीव कटिंग करते हैं बिल्कुल वैसे ही मैंने रखा है। तो अब इसके आगे आप यहाँ पर देखिए पाँच इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है नॉर्मल स्लीव से और अब यहाँ से हम थोड़ी सी कटिंग कर देंगे गोलाई में इसकी, ताकि बेल स्लीव की एक अच्छी सी शेप आ जाए इस तरह। अब यहाँ पर हमारी बेल स्लीव की कटिंग हो गई है। अब Lace को मैं रेडी कर लूँगी। तो यहाँ पर जो Lace का दूसरा हिस्सा मैंने काट के अलग किया था उसको आगे से मैंने इस तरह फोल्ड कर लिया है। जो एक्स्ट्रा नेट का फैब्रिक था उसे मैंने Lace के ऊपर इस तरह फोल्ड कर लिया और एक सिलाई लगा ली। अब इस Lace को हम बाजू के आगे अटैच करेंगे। तो बाजू के आगे जो कपड़ा है उसे मैंने इस तरह थोड़ा सा फोल्ड कर लिया है सीधी तरफ। सिंगल फोल्ड किया है मैंने इसे, क्योंकि डबल फोल्ड करने पर Velvet का कपड़ा बहुत मोटा हो जाता है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो इस तरह से सिंगल फोल्ड करने के बाद हम इसके ऊपर Lace अटैच करेंगे। बस इसके ऊपर मैंने Lace को रख के सिल दिया है। और अब यहाँ पर जो धागे से नज़र आ रहे हैं इनको छुपाने के लिए मैंने एक और Lace यहाँ पर अटैच की है। अब क्योंकि जो सूट पर मैंने स्टोन्स लगाए हैं वो भी लाइट से गोल्डन कलर के हैं, तो मैंने स्टोन्स के साथ मैच करते हुए कलर की Lace स्लीव्स पर भी अटैच की है। ये देखिए, इस तरह की गोटे वाली Lace मैंने अच्छे से यहाँ पर अटैच कर दी है। और अब इस स्लीव के ऊपर मैं छोटे छोटे स्टोन्स लगाऊंगी। तो जो स्टोन्स मैंने गले पर लगाए थे वो मैंने स्लीव्स के ऊपर भी इस तरह अटैच कर दिए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने सिंपल तरीके से गले और बाजू का ये सुंदर सा डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है, जो कि Velvet सूट के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोज़ के अपडेट्स मिल सके। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.